InKhabar के वीडियो में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं अंजलि मुदगल। इस वीडियो में बात होगी यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस को लेकर। जो बाइडेन, जो कि मौजूदा वक्त में अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, उनकी ओर से अपना नाम वापस ले लिया गया है आगे आने वाले प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस को लेकर। दरअसल जो बाइडेन ने ये कह दिया है कि अब वो चुनाव नहीं लड़ने वाले हैं और उन्होंने कमला हैरिस का नाम अपनी पार्टी की ओर से आगे किया है। कमला हैरिस को उन्होंने समर्थन दिया है। कमला हैरिस आखिर कौन है, जिनकी चर्चा बहुत ज्यादा तेज हो गई है। कमला हैरिस वर्तमान में अमेरिका की पहली भारतवंशी अश्वेत उपराष्ट्रपति हैं। उन्हें फीमेल ओबामा भी वहां पर कहा जाता है। देखा जाए तो कमला हैरिस अमेरिका में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं, भारतीय मूल की हैं, फीमेल ओबामा के नाम से लोकप्रिय हैं। हैरिस सीनेट की सदस्य भी पहली बार ही चुनकर गई थी। नवंबर 2020 में उन्होंने अपने जीत के बाद ऐतिहासिक एक भाषण दिया था, जिस वक्त कमला हैरिस की चर्चा दुनिया भर में बहुत ज्यादा हुई थी। आपको बता दें, कमला हैरिस का रिश्ता नाता भारत के साथ जुड़ा हुआ है और अगर कमला हैरिस अगर अमेरिका की राष्ट्रपति बनती हैं तो ये भारत के लिए भी गर्व की बात होगी। भारत की एक कैंसर शोधक आपको बता दें और नागरिक अधिकार कार्यकर्ता को याद करते हुए कमला हैरिस ने अपने भाषण में कहा था कि उन्होंने उनके राजनीतिक करियर में इस बड़े दिन के लिए उन्हें तैयार किया था। उन्होंने ये भी कहा था कि वो राष्ट्रपति पद पर काबिज होना चाहती थी, लेकिन उपराष्ट्रपति फिर वो बाद में बनी थी। और अब कमला हैरिस को लेकर कहा यह जा रहा है कि अमेरिका की उपराष्ट्रपति हो सकती हैं। Donald Trump की ओर से भी एक बयान में कहा गया है कि कमला हैरिस को हराना उतना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा और वो जो बाइडेन के सामने कमला हैरिस को काफी वीक मानते हैं, कमजोर मानते हैं। कमला हैरिस की उम्र उनसठ साल है और कई मिसालें अब तक कमला हैरिस सेट कर चुकी हैं, बना चुकी हैं, कई उपलब्धियां उनके नाम दर्ज हैं। आपको बता दें, कमला हैरिस सैन फ्रांसिस्को की एक डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी बनने से पहले एक भारतीय मूल की नागरिक भी हैं और अगर कमला हैरिस अमेरिका की राष्ट्रपति बनती हैं तो फिर ये भारत के लिए यकीनन गर्व की बात होगी। कनेक्शन कमला हैरिस का भारत के साथ इसलिए है चूंकि बताया जाता है कि कमला हैरिस के जो पेरेंट्स थे उनका भारत से रिश्ता था। हालांकि जन्मी कमला हैरिस अमेरिका में ही हैं, लेकिन कनेक्शन उनका चूंकि भारत के साथ है, ऐसे में अब सभी की निगाहें इस बात पर टिकी हैं कि लड़ाई कितनी दिलचस्प रहेगी Donald Trump और कमला हैरिस के बीच में, जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से अब राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार होंगी, चूंकि जो बाइडेन की ओर से अपना नाम वापस ले लिया गया है। और जो बाइडेन के नाम वापस लिए जाने के बाद अब सीधी लड़ाई Donald Trump और कमला हैरिस के बीच होगी।